दोस्तों, आप में से एक नदीम भाई ने कमेंट करके पूछा कि sir Jasmy coin Kusama and Multiverse X coin को क्या हमें लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए? नेक्स्ट बुल रन तक क्या ये तीनों कॉइन हमें अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है? तो आज की इस वीडियो में ये तीनों कॉइन के बारे में तो बात करेंगे ही, इसके अलावा हम XRP and bitcoin cash में कहां पर नेक्स्ट बाइंग की अपॉर्चुनिटी दिख रहा है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों XRP and bitcoin cash ये दोनों coin fundamental and top coin की लिस्ट में आता है और मोस्ट ऑफ यू आप ये दोनों कॉइन को अपने पोर्टफोलियो में रखे होंगे और अगर रखे हैं तो ये दोनों कॉइन में आपको एवरेज बाइंग की भी जरूरत पड़ेगी, जो आज इस वीडियो में बताने वाले हैं कि प्राइस जिस तरीके से ये दोनों कॉइन का नीचे आ रहा है, नेक्स्ट कहां पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी है जहां से ये पुल बैक लेगा और आप चाहो लॉन्ग टर्म के लिए भी उसको वहां से खरीद सकते हैं एंड शॉर्ट टर्म में स्पॉट ट्रेडिंग के पर्पज से भी आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं जहां से पुल बैक ले सकता है। तो इस वीडियो को मिस मत करना। और इसके अलावा हम बात करेंगे Bitcoin में क्या फिलहाल अभी मूवमेंट हो सकता है और Bitcoin में फ्यूचर कॉल आपको देने वाला हूं। तो वीडियो इंफॉर्मेटिव है तो जरा सा भी मिस मत करना, स्किप बिल्कुल मत करना, पूरा का पूरा जरूर देखना। अगर आप चाहते हो प्रॉफिट बनाना क्रिप्टो से तो ऐसे वीडियोस को बिल्कुल इग्नोर मत किया करो, ध्यान से देखिए, पूरा देखिए, प्रॉफिट बनता रहेगा। अब चलिए दोस्तों चलते हैं स्क्रीन पे, वहां पर बात करेंगे सबसे पहले तीन coin Jasmy, Multiverse X and Kusama coin के बारे में, फिर XRP एंड उसके बाद फिर बीसीएच एंड फिर उसके बाद बात करेंगे Bitcoin में जो फ्यूचर कॉल देंगे। एंड दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करिएगा और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट किए बगैर नहीं जाना है। दोस्तों आ चुके हैं स्क्रीन पे, करंट में बीटीसी का चार्ट दिख रहा है। अगर बीटीसी का प्राइस देखिए तो करंट में चल रहा है twenty five thousand nine hundred ninety seven thousand पे, यानी ओवरऑल 26,000 के प्राइस पे चल रहा है Bitcoin का प्राइस। Bitcoin में नेक्स्ट मूवमेंट आपको क्या देखने को मिलेगा इसके बारे में बात तो करेंगे, लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो डेली फ्यूचर ट्रेडिंग करना, उससे प्रॉफिट बनाना, तो आप हमारा प्रीमियम मेंबरशिप ले सकते हैं, जहां पर आपको प्रीमियम कॉल्स सिग्नल प्रोवाइड किए जाएंगे अप टू 5, वो भी हाई प्रोबेबिलिटी वाला सिग्नल होगा जिसमें से आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। ओवरऑल मंथ एंड जो है बहुत ही बढ़िया जाने वाला है। और यहां पर आप देखोगे जो लोग भी ज्वाइन कर रखा है वो प्रॉफिट बना रहे हैं। आप यहां पर देखेंगे बीटीसी में जब मूवमेंट आया था, ये आपको दिख रहा है, जैसे ही ग्रे स्केल ने एसईसी के अगेंस्ट में केस जीता तो उसके बाद करीब करीब 8% का मार्केट में पंप आया और इस पंप को शायद लॉन्ग करके प्रॉफिट बहुत सारे लोगों ने नहीं बना पाया होगा, लेकिन मैं अपने प्रीमियम में शॉर्ट का कॉल देके अच्छा खासा लोगों को प्रॉफिट बनवाया और करीब करीब जो है मिनिमम 60% और मैक्सिमम आप देखोगे तो 90% तक प्रॉफिट बुक करने का मौका दिया Bitcoin में। इसके अलावा देखेंगे bitcoin कैश में भी इमीडिएटली शॉर्ट कॉल देकर, ठीक है, पंप आया, लोग पंप में लॉन्ग कर रहे थे, मैंने शॉर्ट का पोजीशन दिया, शॉर्ट में मिनिमम 70% का प्रॉफिट बुक किया। हालांकि उससे कहीं ज्यादा आप देखोगे तो ये नीचे आया था और करीब करीब देखेंगे तो 10% से 11% के करीब मार्केट नीचे आया, यानी बीसीएच ने 100% के करीब में करीब लोगों को प्रॉफिट बुक करने का मौका दिया। मिनिमम 70% जो है लोग ग्रुप में, प्रीमियम ग्रुप में बुक किए। इसके अलावा बात करेंगे हुक में, आप देखोगे ये सब के सब जो है इधर ही एक से दो दिन का मैं कॉल बता रहा हूं, ऐसा नहीं कि 1 वीक पहले का कॉल नहीं है, सब इधर का कॉल है। यहाँ पर लॉन्ग का पोजीशन दिया, लॉन्ग में यहाँ पर आप देखोगे तो 2.7 परसेंट का पंप हुआ, यानी टेन एक्स के साथ ट्वेंटी सेवन परसेंट का हुक में लोगों ने लोगों को प्रॉफिट दिया। ये हमारा टारगेट वन था, टारगेट वन को हिट किया, लेकिन टारगेट वन को हिट करने के बाद प्राइस जो है फॉल करके नीचे आ गया, ठीक है, ये नीचे आ गया। तो इसलिए मैं इसके साथ साथ कॉल देने के अलावा मैं ये भी बताता हूं कि जब भी आप कॉल, जो भी कॉल दे दिए हैं और जो टारगेट है फर्स्ट टारगेट, तो फर्स्ट टारगेट को जैसे अचीव होना तो फिफ्टी परसेंट जरूर आप प्रॉफिट बुकिंग करो, क्योंकि मेन उद्देश्य ये होना चाहिए आपका कि जब भी हम ट्रेड ले और प्रॉफिट में चल रहा है तो उस प्रॉफिट को बुक करके घर जरूर ले जाए, कुछ ना कुछ थोड़ा सा ही प्रॉफिट क्यों ना ले जाए, लेकिन घर जरूर ले जाए। तो सबसे पहले टारगेट वन जैसे हिट होता है तो मेरा रिकमेंडेशन होता है कि फिफ्टी परसेंट क्वांटिटी सेल करो, यानी फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट को बुक करिए, बाकी rest fifty, fifty percent next target तक आप चलने दो और एसएल जो है ट्रेल करके ब्रेक इवन यानी एंट्री प्राइस पे ले आओ, जिससे क्या होगा कि अब आप टेंशन फ्री हो जाओगे, रिस्क बिल्कुल नहीं रहेगा। अगर नेक्स्ट टारगेट हिट किया वेल एंड गुड, नहीं किया तो कोई बात नहीं, पहले हम प्रॉफिट बुक कर चुके हैं और एंट्री प्राइस पे हमारा एसएल भी है, तो लॉस के चांसेस तो बनेगा ही नहीं बनेगा। तो हुक में टू पॉइंट सेवन परसेंट का प्रॉफिट बनाकर दिया। इसके अलावा देखेंगे तो यहां पर देखेंगे बैलेंसर में यानी बैल में भी अब दिए थे, यहां पर शॉर्ट का पोजीशन जबरदस्त, ये नीचे आया फोर पॉइंट थ्री परसेंट यानी फोर्टी थ्री परसेंट का ये प्रॉफिट लोगों को बनाया। इसके अलावा ऑप्टिमिज्म में आप देखोगे तो ऑप्टिमिज्म में भी हमने यहाँ पर लॉन्ग का ट्रेड दिया था, फाइव परसेंट यानी फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट बनाकर लोगों को दिया। सब इधर दो दिन का अंदर का मैं ट्रेड आपको बता रहा हूं, इस तरीके से प्रॉफिट दे रहा है। तो आप चाहते हो प्रीमियम मेंबरशिप लेना, फ्यूचर अगर ट्रेडिंग आपको आता है, आप फ्यूचर ट्रेडिंग से पैसा बनाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ID at the rate crypto underscore trading one two nine zero, जिसपे आप मैसेज करिए, आगे का प्रोसेस बता दिया जाएगा। और ये आईडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है और सारा डिटेल अगर आप टेलीग्राम पे विजिट करते हो, जिसका लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, तो वहां भी आपको सारा डिटेल प्रीमियम का मिल जाएगा, ठीक है। आप वन मंथ ट्रायल कर सकते हैं, उसके बाद पसंद आएगा आप लाइफ टाइम चूज कर सकते हो। अब चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम जैस्मी कॉइन का, ठीक है। जैस्मी कॉइन जो नदीम भाई ने पूछा कि यार इसको हम खरीद सकते हैं, सबसे पहले अगर कॉइन का हम देखें ना तो एक तो बाइनेंस पे ये लिस्ट है, जैस्मी कॉइन ऑलरेडी बाइनेंस पे लिस्ट है। पहले कुछ महीने पहले इसने प्रॉफिट अच्छा खासा लोगों को बनाकर दिया था। और जैस्मी कॉइन का अगर हम देखें प्रोजेक्ट के बारे में एक व्यू देखे तो जैस्मी कॉइन जो है एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो आईओटी पे काम करता है, यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे, जो जनरली ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के साथ कंबाइन करके आपके डाटा को सिक्योर करता है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो ये कहीं ना कहीं जो टेक्नोलॉजी यूज कर रहा है ये आने वाला टाइम में और भी इसका डिमांड जो है बढ़ने वाला है। तो उस पर्पज से अगर देखें तो यस, हम इसको खरीद सकते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप देखोगे रैंकिंग के हिसाब से तो जैस्मी कॉइन 139 के रैंक पे फिलहाल है। और मेरा मानना है कि अगर आप नेक्स्ट बुल रन की तैयारी कर रहे हो ना तो उसके लिए बेटर होगा कि आप टॉप हंड्रेड कम से कम आप टॉप हंड्रेड के लिस्ट में से कॉइन को पिकअप करें। अगर आप उन सभी कॉइन में से आपने पिकअप कर लिया नेक्स्ट बुल रन के लिए, उसके अलावा और भी कॉइन को आप परचेजिंग करना चाहते हैं, देन आप जैस्मी कॉइन को होल्ड करके रख सकते हैं, छोटे से अमाउंट से, ना कि बहुत ही बड़े अमाउंट से आप होल्ड करना है, ठीक है। जैस्मी कॉइन में अगर हम चार्ट पे आ जाए तो चार्ट अगर देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा।
ये आपको दिख रहा है ये डे टाइम फ्रेम पे चार्ट, जहां पर हमें ये जो जोन है ब्लू वाला जोन, ये एक सपोर्ट का काम करता हुआ दिख रहा है, जो एक नहीं बल्कि कई बार सपोर्ट ले चुका है, तीन चार बार ये सपोर्ट ले चुका है। और बेटर मैं आपको बता रहा हूं कि अब अगर बाइंग करना है सोच रहे हो तो ये डेफिनेटली मुझे उम्मीद है कि इस जोन पे एक बार टच करेगा। अगर इस जोन पे आ जाए, जो आप नोट कर लो, आप डे टाइम फ्रेम पे जाना, ये आप देखना लो को पकड़ के आपको सपोर्ट बना लेना है, सपोर्ट जोन बनाना है। और इस सपोर्ट जोन को जैसे टच करेगा, जो करीब करीब zero point double zero three zero seven dollar पे आ रहा है स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, यहां से यहां यानी ये आ रहा है zero point double zero two eight five dollar. इस बिटवीन में अगर आ जाए देन यहां पर आप लॉन्ग टर्म के लिए कंसीडर कर सकते हैं या स्पॉट ट्रेडिंग के लिए कंसीडर कर सकते हैं, पहला नंबर पॉइंट। दूसरा कि अगर इस जोन पे टच नहीं करे और यहां नीचे आके अगर इसका ब्रेकआउट कर सकता है, ब्रेकआउट किया देन कम से कम यहां तक ये पंप कर सकता है, ठीक है। अगर ब्रेकआउट किया तो इस ब्रेकआउट के बाद डे टाइम फ्रेम पे देखना है, ब्रेकआउट हो और क्लोजिंग भी हो, एक छोटा सा रिटेस्ट देखें, रिटेस्ट पे आप बाइंग करोगे और यहां तक का यहां कम से कम जो है स्पॉट में बहुत ही अच्छा आपको प्रॉफिट बनाकर फिर दे सकता है, ठीक है। और लॉन्ग टर्म के लिए कंसीडर करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए एक छोटे से अमाउंट से ही जाना और यहाँ आए तब या फिर इसको ब्रेकआउट करेगा तब, दोनों कंडीशन में आप जैस्मी को होल्ड कर सकते हो, लेकिन लो अमाउंट से ही करना। अगर आप पहले से टॉप फंडामेंटल कॉइन को अपने पोर्टफोलियो में नेक्स्ट बुल रन के लिए ऐड कर चुके हैं तभी इसके बाद जैस्मी पे जाना, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है कुशामा कॉइन। देखो कुशामा को बोला जाता है दोस्तों कि पोल्का डॉट का भाई है, ठीक है, पोल्का डॉट का भाई है। जितना पोटेंशियल पोल्का डॉट में दिख रहा है उतना पोटेंशियल कुसामा भी, क्योंकि इसकी कोडिंग ऑलमोस्ट सेम है, जिस तरीके से पोल्का डॉट का की गई है ठीक उसी तरीके से कुसामा का भी किया गया है। और ये भी इंटेरोपेरेबल ब्लॉकचेन है, यानी ये जो है अब एक ब्लॉकचेन से दूसरे ब्लॉकचेन पे डाटा को इजी तरीके से ट्रांसमिट कर सकता है, ट्रांसफर कर सकता है, और इसके अंदर स्पीड वगैरह सब चीज है। तो इस पर्पज से अगर हम देखें प्रोजेक्ट का डिटेल्स, उसके अकॉर्डिंग भी आप यहाँ भी रिस्क ले सकते हो एक छोटे से अमाउंट पे। लेकिन हम चार्ट को अगर देखें ना तो चार्ट हमें सही दिख नहीं रहा है। यहाँ पर मैं अभी, अभी करंट प्राइस से मैं नहीं कहूंगा कि अभी बाई करो। ये जो आपको सपोर्ट दिख रहा है, आप वीकली टाइम फ्रेम पे जाकर ये सपोर्ट जोन बना लेना। और ये जो सपोर्ट जोन है, मुझे ये दिख रहा है कि अगर हम यहाँ बाइंग करने की सोचेंगे भी तो कम से कम इस जोन के ऊपर आके वीकली क्लोजिंग देगा ना, वीकली क्लोजिंग दे देगा, देन हम यहाँ पर बाइंग की सोचेंगे कुशामा के अंदर, ठीक है। और यहाँ के बिटवीन में, यहाँ से बिटवीन में हमें प्रॉफिट बन सकता है स्पॉट के लिए। और इसका अगर ब्रेकआउट कर दिया या लॉन्ग टर्म के लिए आप रख सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहते भी है तो कम से कम इस जोन के ऊपर आने दे तभी आप जाना, अदरवाइज ये और भी अच्छा खासा फॉल करेगा तो फिफ्टी परसेंट एट्टी परसेंट लॉस में पहुंचा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं मल्टीवर्स एक्स EGLD के बारे में। तो इसकी बात करें दोस्तों तो ये भी एक नो डाउट की अच्छी कॉइन है, इसमें कोई डाउट नहीं है, एक अच्छी कॉइन है। सीधा हम इसके चार्ट पे आते हैं और ये एक नियर टू सपोर्ट जोन पे बैठा हुआ है।
मल्टीवर्स एक्स, जहां पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी अभी आपको दिख रहा है, थोड़ा सा वेट कर ले, क्योंकि अभी Bitcoin में जो मूवमेंट है ना वो एक रिस्की बना हुआ है कि इस जोन को ये कहीं ना ब्रेक ना कर दे। अगर इस जोन को ब्रेक करेगा तो देन हर हाल में जो है मल्टीवर्स एक्स आपको यहाँ पर जरूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस जोन पे आपको देखने को मिल जाएगा, पूरी तरीके से इस जोन को कवर अप करेगा और इस जोन पे पूरी तरीके से आ जाए, देन यहाँ पर आप जो है एक छोटा सा अमाउंट लगाकर लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्डिंग कर सकते हैं एंड स्पॉट के लिए भी आप चलोगे स्पॉट ट्रेडिंग के लिए तो वहां पे उस केस में आपको प्रॉफिट दे सकता है। इस जोन के स्टार्टिंग पॉइंट बताएं तो ये जोन जो है, चलो नीचे से हम चलते हैं, 18.7 डॉलर से लेकर 23.37 डॉलर, ठीक है, ये जोन है। इसके बीच में अगर प्राइस आ जाए ना देन आप चल सकते हो इसको लेकर लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। ये हो गया तीन पॉइंट। नेक्स्ट हम बात करते हैं बीसीएच। देखो दोस्तों बीसीएच और XRP दोनों का कंडीशन वही है, क्यों? क्योंकि दोनों में अभी रिसेंट कुछ टाइम पहले जबरदस्त रैली आपको देखने को मिला। XRP के अंदर जैसे ही केस विनिंग हुआ अगेंस्ट एसईसी, इसमें जबरदस्त रैली आपको देखने को मिला XRP में। एंड बीसीएच में इसकी ट्रेडिंग कुछ ऐसे platform पे होना स्टार्ट हुआ जिसकी वजह से इसके अंदर जबरदस्त रैली आपको देखने को मिला, वॉल्यूम अच्छा खासा आया बीसीएच में और इसकी प्राइस में 200% से ज्यादा पंप आपको देखने को मिला। अब मैं आपको बताता हूं कि अगर आप देखोगे ना कि जो जितना सडन पंप किया बहुत ही कम टाइम में, उतना ही ज्यादा वो रिटेस्ट किया है, ऑलमोस्ट 100% के करीब में रिटेस्ट भी किया है। ये चीज आप देख लेना। XRP देख लो, यहां से पंप किया, ये करीब करीब यहां पहुंच चुका है, जहां ये पंप किया ठीक वहीं पर ये आ चुका है। जैसे न्यूज बेस पे ये पंप किया, न्यूज बेस पे पंप करेगा ना तो जहां से पंप करेगा वहीं वापस ये आ ही जाता है। तो XRP आ चुका है, तो कहीं ना कहीं एक छोटा सा बाइंग जो है यहाँ पर इस पॉइंट पे मैं पहले ही बनाने के लिए बोला था जिसमें 7% का पंप आया था, फिर अभी नीचे फॉल किया है। तो मैंने बोला था कि इस ट्रेंड लाइन के नीचे आता है तो इसको आप सेल कर दोगे। मैं इसके पहले वाले जब XRP का ट्रेड दिया था उस टाइम बताया था। अब आपका जो टारगेट होगा, देखो अब आपका टारगेट होगा नेक्स्ट बाइंग का इस जोन के पास, यहां से हम बाइंग करेंगे, इसके पहले हम नहीं अभी सोचेंगे, ठीक है। ये कैंडल जो ये लिक्विडिटी लिया है ना, ये पूरे तरीके से यहां तक का लिक्विडिटी नहीं लिया है, तो अप्रॉक्स मुझे लग रहा है कि इस जोन पे आ सकता है। तो एक अमाउंट आपको रखना है कि जब भी अगर इस जोन पे आ जाए तब XRP को पकड़ना, यानी नेक्स्ट बाइंग आप यहां करना, इसके पहले अभी मत करना XRP के अंदर। और ये करीब करीब आप नोट कर लो प्राइस, ये करीब करीब चल रहा है zero point three nine dollar, zero point three nine dollar से लेकर zero point three seven dollar, ठीक है। इस बिटवीन में ही आपका XRP के अंदर नेक्स्ट बाइंग दिखेगा। और बीसीएच के अंदर हम बात करें तो बीसीएच भी ऑलमोस्ट जितना पंप किया उससे मतलब उसी के करीब में ये यहाँ पर रिटेस्ट भी कर चुका है। फिर से मुझे लग रहा है कि ये गिर कर आप देखोगे इस ट्रेंड लाइन का अगर ब्रेकआउट कर देता है, ब्रेकडाउन करता है, नीचे आता है, तो उम्मीद रखना कि मिला जुला कर कहीं ना कहीं इस जोन पे आ चुका है, आ सकता है। अगर आप पहले से बाई कर रखे तभी मैं बता रहा हूँ कि नेक्स्ट बाइंग करना है, ऐसा नहीं कि फर्स्ट बाइंग नहीं करना है, फर्स्ट बाइंग आपको करके रख लेना है और जब ये दोबारा इस जोन पे आए ना तो आपको नेक्स्ट एवरेज बाइंग करना है यहाँ पर। और इसका प्राइस मैं बता देता हूँ करीब करीब डेढ़ सौ डॉलर यानी वन फिफ्टी डॉलर से लेकर one hundred thirty eight dollar, one hundred fifty dollar से लेकर वन हंड्रेड थर्टी एट डॉलर के बीच में नेक्स्ट बाइंग जोन बनेगा। तो नेक्स्ट बाइंग जोन उनके लिए जो अभी तक बाई नहीं कर रखे हैं, ठीक है। अब चलिए आ जाते हैं Bitcoin पे। दोस्तों Bitcoin में हमें क्या पॉसिबल पॉसिबिलिटी देखने को मिल सकता है।
देखो इसका अपडेट मैं आज नहीं पहले भी दिया था, चलो इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। इसका अपडेट अभी नहीं बल्कि पहले भी दे चुका हूं। चलो मैं सबको हटा रहा हूं यहां से। अब यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, लॉन्ग के लिए अगर सोचना है ना तो इसको एक बार इस जोन पे, येलो जोन पे आने दे। ये येलो जोन पे अगर आता है यहाँ से लॉन्ग के लिए मैं एडवाइस करूंगा। जो लोग दोस्तों इस जोन पे, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि इस जोन पे आए तब लॉन्ग करना, जो लोग लॉन्ग किए होंगे तो उनको अच्छा खासा लॉन्ग पे भी प्रॉफिट बना। और प्रीमियम में मैंने शॉर्ट का भी एडवाइस दिया था। इवन इस चैनल पे भी कुछ टाइम पहले मैंने आपको बताया था जब ये सत्ताईस हजार छह सौ डॉलर सात सौ डॉलर के करीब में जाए, देन वहां से शॉर्ट करने का एडवाइस कुछ टाइम पहले ही मैंने दिया था। जो लोग वीडियो देखे होंगे कमेंट करके जरूर बताना। यहां पर मैंने आपको बताया था कि जब करीब करीब सत्ताईस हजार छह सौ आठ छह सौ से आठ सौ डॉलर के बिटवीन में जाए, देन उस टाइम आप शॉर्ट कर सकते हो। जो लोग शॉर्ट किए होंगे तो रिजल्ट उनके सामने है। अगेन मैं कह रहा हूं कि अगर ये गिरकर इस जोन पे आएगा तो यहां से आप लॉन्ग ले सकते हो। स्पॉट में करना चाहते हैं तो स्पॉट में भी करेंगे तो आपको मिनिमम पांच परसेंट का प्रॉफिट दिख सकता है एंड फ्यूचर में भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। और फ्यूचर वाले के लिए मैं कहूंगा कि ये जो जोन है, ये जो वीक है, इसका लो जो है आपका एसएल होगा, लेकिन कोशिश करना एसएल पे आपको एग्जिट करना है मैनुअली, ठीक है, लगा कर नहीं रखना है, क्योंकि हो सकता है कि एक ऐसा वीक बने, वीक बना के फिर प्राइस ऊपर चला जाए तो उसमें आपका एसएल कट जाएगा, एसएल हंट हो सकता है। तो एसएल हंटिंग जो है चलता रहता है, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि पहले से एसएल सेट मत करना, माइंड में रखना कि एसएल हमें यहाँ पर निकल जाना है, चौबीस हजार पांच सौ डॉलर पे एग्जिट हो जाना है। तो अगर चौबीस हजार पांच सौ डॉलर से नीचे Bitcoin का प्राइस हो गया, मैनुअली एग्जिट हो जाना है, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों Bitcoin एंड इसके अलावा तीन coin and XRP and BCH coin के बारे में बताया। वीडियो पसंद आया है लाइक जरूर करिएगा, और आपका अगर कोई कॉइन है जिसमें अगर आप चाहते हो प्राइस प्रेडिक्शन तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।